अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ White Butter Chicken की रेसिपी। ये बिल्कुल यूनिक और बिल्कुल अलग रेसिपी है। ये बहुत टेस्टी बनती है। जितना रेड बटर चिकन खाते हो उससे भी ज़्यादा टेस्टी ये चिकन बटर चिकन बनता है वाइट कलर में। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पे बोन वाला चिकन लिया है 700 ग्राम्स। मैंने यहाँ पे टांग का गोश्त मतलब लेग पीसेस भी लिए हैं, ब्रेस्ट पीसेस भी लिए हैं, टांग का गोश्त भी लिया है, मैंने सीने का भी गोश्त लिया है। इसे मैंने अच्छे से वॉश करके इसका पानी अच्छे से मैंने इसे ड्रेन कर दिया है। अब मैं इसमें ऐड करने जा रही हूँ, देखिए हाफ टी स्पून मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया है। वन टीस्पून मैं ऐड कर रही हूँ वाइट मिर्चों का पाउडर। नहीं है आपके पास तो आप काली मिर्च का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। हाँ, वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर, रोस्टेड ज़ीरे का पाउडर मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे। हाफ टी स्पून मैं ऐड कर रही हूँ गरम मसाले का powder. Half tea half teaspoon मैं यूज़ कर रही हूँ चाट मसाला। अब मैं ऐड करूँगी सॉल्ट टू टेस्ट। नमक अपने हस्बे जायका, अपने टेस्ट के हिसाब से आप ऐड करिएगा। अब मैं इसमें ऐड करने जा रही हूँ वन टेबल स्पून गाढ़ा दही, घर का जमा हुआ मैं ऐड कर रही हूँ। देखिए एकदम गाढ़ा दही है ये। और वन टे, वन टीस्पून के करीब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कसूरी मेथी। देखिए ये हमारा चिकन का मैरिनेशन हम बना रहे हैं। और मैंने यहाँ पे लिया है वन टीस्पून भर के चिकन तंदूरी मसाला। देखिए तंदूरी मसाला मैंने ऐड कर लिया है। और हाफ लेमन, आधा नींबू मैं इसमें डाल रही हूँ। नींबू डालने से क्या होता है, हमारा चिकन अच्छे से टेंडर और सॉफ्ट सॉफ्ट होता है। नींबू और दही जो चिकन को एकदम सॉफ्ट रखता है और अच्छे से गला देता है। और थोड़ा सा मैं वन टेबल स्पून के करीब इसमें ऑयल ऐड कर रही हूँ। आप मस्का भी ऐड कर सकते हैं बटर। आप मेरे इंस्टा आईडी को फॉलो कीजिए और मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए। देखिए मैंने हाथों का यूज़ करके इस चिकन के मैरिनेशन को अच्छे से मिक्स कर लिया है। देखिए हमारा चिकन अच्छे से मिक्स हो गया। अब मैं इसे मैरिनेट करके एक घंटे के लिए रख दूंगी। आपके पास टाइम है तो ओवरनाइट रखिए और अच्छा हो जाएगा। चलिए मेरा एक घंटा हो चुका है। अब देखिए मैंने यहाँ पे एक पैन ले लिया है। अब मैं इसमें थोड़ा सा देखिए मैं बटर इस तरीके से इस पे ग्रीस कर रही हूँ। एकदम हम ऑयलिंग, हमने ऑयल देखिए मैरिनेशन में ऐड किया था, इसके लिए हम इस तरीके से बटर और गैस की फ्लेम को आप लो रखिएगा, नहीं तो बटर जल जाएंगे। देखिए इस तरीके से ग्रीस करने के बाद मैं एक एक करके सारे सारे चिकन के पीसेस हैं मैं इसके ऊपर डालते जाऊंगी। इस तरीके से हमें इसे एकदम ऐसा जैसा हम ग्रिल करते हैं उस तरीके से हमें इसे पकाना है। देखिए मैंने सारे चिकन ऐड कर दिए हैं। अब हम इसे ढक्कन थोड़ा सा इसका ढक के गैस की फ्लेम को कर देंगे मीडियम पे। चलिए चेक करते हैं। देखिए हमारा पानी बिल्कुल ड्राई हो चुकी है, ड्राई हो चुका है। अब मैं देखिए एक एक पीसेस को टर्न करते जाऊँगी इस तरीके से। आप चाहे तो देखिए एक चिकन के, एक मुर्गी के अंदर जो अक्खी मुर्गी होती है तो उसको आप चार पीस करके बड़ा बड़ा भी बना सकते हैं। आप तंदूरी चिकन का जो बड़ा पीस होता है उस तरीके से भी बना सकते हैं। मैं छोटे छोटे पीसेस का बना रही हूँ क्योंकि इसमें और ज़्यादा टेस्टी बनती है। देखिए देखिए, इस तरीके से ब्राउन होना चाहिए। देखिए, इधर ऐसा लग रहा है ग्रिल किया हुआ है। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। तब तक हम ग्रेवी की तैयारी करते हैं, जब तक हमारे चिकन वहाँ पक रहे हैं। मैंने देखिए, थोड़ा सा इसमें ऑयल ऐड किया है। थोड़ा वन टेबल स्पून के करीब ही मैंने ऐड किया है ऑयल। अब मैं इसमें डाल रही हूँ तीन बड़े साइज़ की प्याज। देखिए, मैंने इसे मोटा मोटा कट कर लिया है। वहाँ पे हमारे चिकन पक रहे हैं, यहाँ पे हम ग्रेवी की तैयारी कर रहे हैं। हमें प्याज को इतना ही पकाना है कि हमारे प्याज नरम हो जाए, एकदम से हमें नहीं पकाना है कि उसका कलर चेंज हो जाए। बस हल्के से नरम हो जाए मतलब दो से तीन मिनट के लिए हमें प्याजों को पकाना है तेल के अंदर। और अब अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, देखिए हमारे लहसुन के जवे। मैंने एक अक्खा लहसुन लिया है, कम तकरीबन आठ से दस ये लहसुन के जवे होंगे। आप देखिए ये बटर चिकन बनाएँगे तो बार बार यही बटर चिकन बनाएँगे, ये बहुत टेस्टी बनता है, यकीन मानिएगा ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए हमारे चिकन डन हो चुके हैं, अच्छे से पक चुके हैं। अब मैं गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर रही हूँ। चलिए हम ग्रेवी की तरफ़ आते हैं। अब मैं इसमें ऐड करूँगी वन टेबल स्पून भर के काजू और इसे मैं अच्छे से काजू को भी पकाऊँगी और हरी मिर्चें मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। पाँच से चार से पाँच हरी मिर्चें मैं ले रही हूँ। आपको और तीखा पसंद है तो आप और भी ऐड कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड है। देखिए ये पकने देते हैं। अब देखिए मैं इसमें दे रही हूँ कोयले की भाप, धुआँ दे रही हूँ मैं। मैं इसे सिर्फ़ तीस से चालीस सेकंड के लिए भाप दे रही हूँ क्योंकि मेरे घर में एकदम कोयले की भाप ज़्यादा नहीं पसंद करते हैं। देखिए ये हमारा पक चुका है, हमें जितना चाहिए। अब हम इसे इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून के करीब करीब कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, हम जैसे कसूरी मेथी डालेंगे विद इन मतलब एक मिनट के अंदर हमें गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देना है, नहीं तो कसूरी मेथी हमारी जो है वो जल जाएगी। ये ज़रूर याद रखिएगा। देखिए हमारा ये हो चुका, मैं इसे ठंडा होने दे रही हूँ। अब फिर मैं इसमें मिक्सी में ग्राइंड करूँगी। देखिए मैंने मिक्सी में इसे पहले थोड़ा सा पीसा है, अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। देखिए गाढ़ा दही दही मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ टेबल स्पून के हिसाब से। मैंने यहाँ पे ऐड किया है थ्री टेबल स्पून दही मतलब एक कप भर के। अब देखिए मैंने एकदम बारीक पेस्ट कर लिया है इसे मिक्सी में ही। चलिए अब हम बघारते हैं बटर चिकन को। मैं देखिए मैंने वही कढ़ाई ली है जिसमें मैंने ऑयल ऐड किया था। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ अच्छा ज़्यादा मस्का।
आप अपने हिसाब से भी ऐड कर सकते हैं क्योंकि ये बटर चिकन ही है, आप इसे मखनी चिकन भी कह सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड है। अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून मैंने चाट मसाला यहाँ पे लिया है, वन टीस्पून मैंने लिया है white pepper powder, one teaspoon मैंने लिया है ज़ीरा पाउडर, वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर और वन टेबल स्पून मैंने धनिया पाउडर यहाँ पे लिया है, सॉल्ट टू टेस्ट। अब देखिए बटर मेल्ट होने से पहले ही हमें इसमें ऐड करना है हमारे तमाम स्पाइसेस। देखिए सूखे मसाले जो हमारे हैं इसमें ऐड करेंगे हम। हल्का ये जब मेल्ट हो जाए है बटर और उसमें हल्का ये पकने लगे, बस हमें इसमें हमारा जो मिक्सचर है उसका काजू काजू का प्याज का, वो हमें इसमें ऐड कर देना है, क्योंकि हमें इसे जलने नहीं देना, नहीं तो हमारे बटर चिकन का कलर बिल्कुल चेंज हो जाएगा। देखिए मैं हमारे मसाले हैं जो इसमें ऐड कर दे रही हूँ। अब हमें इसे अच्छे से मसालों के साथ मिक्स कर देना है। ये इस तरह दिख रहा है, लेकिन देखिए वाइट में ये बाद में ये पूरा वाइट हो जाएगा। देखिए मैं मिक्सी को अच्छे से उसका भी मसाला अच्छे से निकाल के वो पानी के साथ मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ। अब हम इसे ढक के अच्छे से पकने देंगे खूब देर तक। और देखिए बीच बीच में मैं इसे चलाते जाऊँगी। चलिए हमारे चिकन में हम चेक करते हैं। देखिए कोयलों की भाप अच्छे से हमारी हो चुकी थी। अब हम क्या करेंगे, इस चिकन को मैं करूँगी श्रेड। आप इस तरह से भी डालना चाहते हैं तो खड़ा डाल सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड है। देखिए मसाला थोड़ा हम चेक करके चला लेते हैं। बीच बीच में हमें मसालों को चलाते रहना है। देखिए मैंने चिकन को अच्छे से श्रेड कर दिया है। अगर आपको उस तरह पसंद है तो आप अक्खा भी डाल सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड है। देखिए मसाले हमारे ऑलमोस्ट भून चुके हैं। देखिए मस्का ऑयल सब बाहर साइड से छोड़ चुका है। अब हम डालेंगे ये श्रेड किया हुआ चिकन। देखिए बटर चिकन हकीकत में इस तरीके से ही अच्छा लगता है श्रेड किए हुए चिकन से। देखिए ये हमारा ऑलमोस्ट डन हो चुका है। चलो बाकी की चीज़ें हम इसमें ऐड करते हैं। ये देखिए ये बहुत ठीक लग रहा है इसकी जो वो है। अब मैं इसमें डालूँगी एक कप दूध भर के अपनी थोड़ी सी ग्रेवी बढ़ाने के लिए। दूध को एक कप मैंने डाल दिया है। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी। देखिए इस तरह से तरह तरीके से अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी, जिसे ऐड करे बगैर तो हम बना ही नहीं सकते। देखिए कितनी अच्छी लग रही है। देखिए गाड़ी, अब गाढ़ापन देखिए इसका। अब इसकी जो मेन चीज़ है हम वो इसमें ऐड करेंगे, जो है फ्रेश क्रीम। देखिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ फ्रेश क्रीम। आपको जितना चाहिए आप ऐड कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड है। देखिए आप फ्रेश क्रीम को थोड़ा भी डालेंगे तो कोई बात नहीं, क्योंकि काजू इसमें है, मस्का इसमें ऑलरेडी ये बहुत क्रीमी बनता है। तो ऐसा देखिए मैंने बटर भी ऐड करी है, मिक्स कर देती हूँ मैं।
ये हो गया है हमारा white butter chicken makhani ready. ये बहुत ही यम्मी, बहुत ही डिलीशियस। देखिए देखिए कितना प्यारा लग रहा है इसकी। देखिए थिकनेस देखिए कितनी अच्छी लग रही है इसकी। इसका टेस्ट तो आप करोगे तो बोलोगे। देखिए रेडी है मेरी white butter chicken chicken makhani. कितनी खूबसूरत और लाजवाब। ऐसे सर्व करोगे आप मेहमानों के सामने तो वाह वाह हो जाएगी आपकी। अगर आपको मेरी White Butter Chicken की रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। चलिए चलती हूँ। अल्लाह हाफिज़।